देखिए दोस्तों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आज वाली डिस्कशन है, मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना सारे, और ये चीज मैं श्योर होके कह रहा हूं आपके बहुत ज्यादा काम आएगी जो हमारे पास बैलेंस डेज बचे हैं। देखो अगर मैं बात करूं CA Intermediate के स्टूडेंट्स की तो थर्टीएथ नवंबर ऑनवर्ड्स अगर मैं 5 दिसंबर तक का टाइम काउंट करूं तो 6 दिन है उनके पास। अगर मैं CA Final वाले बच्चों की बात करूं तो एग्जाम एक दिन पहले स्टार्ट हैं, तो उनके पास अप टू 4 दिसंबर 5 दिन है थर्टीएथ नवंबर को इंक्लूड करके। अब ये वाला जो टाइम है इसमें हमारे माइंड में क्या चलता है, क्या रॉन्ग होता है, क्या ठीक होता है, आज मैं आपको बताने लगा हूं ताकि रॉन्ग वाला आप बीच में लेके ना आओ, सारा ठीक ही ठीक हो। तो मेरी बात को बहुत ध्यान से जरा सुनो। देखो सबसे पहली बात, हमारा माइंड ना इस वक्त पर आकर कहीं ना कहीं फर्स्ट पेपर के बारे में सोचने लग जाता है, क्योंकि उसको यूजुअली बच्चों ने काफी एरियाज उसके पेंडिंग छोड़े होते हैं कि मैं थोड़ा बाद में जाके देख लूंगा क्योंकि वो तो फर्स्ट पेपर है, तो उसके लिए मैं एक दिन ज्यादा भी रख सकता हूं। तो ये चीज कि मैं एक दिन ज्यादा रख सकता हूं, ज्यादा रख सकता हूं, लेकिन जो कर रहे हैं वो हमें अलाउ नहीं करता कि उसको एक दिन ज्यादा दिया जाए, क्योंकि जो कर रहे हैं वो अभी तक कंप्लीट होने का नाम नहीं लेता। तो इसलिए जो फर्स्ट पेपर को हम यूजुअली कई बार डिले करके चलते हैं तो उसको फिर उतना टाइम मिल नहीं पाता जितना उसको मिलना चाहिए, क्योंकि बाकी पेपर्स कवर करते करते हमने वन वाले सब्जेक्ट को थोड़ा सा कह लो कि वेटिंग में रखा होता है कि इसको थोड़ा वेटिंग में रखो। अब बात क्या है, देखो अगर तो आपके माइंड में, मैं दो चीजें बताऊंगा आपको जो आपको पूरा एक विजन क्लियर कर देंगी। देखो अगर मैं बात करूं, सपोज कर लो जैसे अगर इंटर वाला स्टूडेंट है, अगर वो ये सोच रहा है कि मैं 3 दिन 3, 4 और 5 दिसंबर अपने पेपर 1 को रखूं, या फाइनल वाला बच्चा ये सोच रहा है कि मैं 2, 3 और 4 ये पेपर 1 के लिए 3 दिन रख लूं, क्योंकि फर्स्ट पेपर 5 को है और 6 को है ना, फाइनल का और इंटर का, तो मैं ये 3 दिन में अपना पेपर 1 अच्छे से कवर कर लूंगा। तो हमारे पास बैलेंस डेज जो बाकी हमारा अभी रिवीजन का काम चल रहा है, अगर तो फाइनल वाले बच्चे हों तो 2 दिन बच रहे हैं, इंटर वाले बच्चे होंगे तो वो 3 दिन बच रहे हैं, मींस आइदर 2 डेज या 3 दिन ये हमारे पास बच रहे हैं अपने पेपर 1 के 3 दिन निकाल के। अब होता क्या है, ये 2 और 3 दिन में हमसे जस्ट टाइम वेस्टेज के अलावा कुछ भी नहीं होता। अब उसका वजह क्या होती है उसके पीछे, क्योंकि देखो काम पेंडिंग पड़ा होता है इतना सारा, है ना, टाइम हमारे पास है इतना, और हमारा बहुत सारा टाइम डिसीजन लेने में निकल जाता है कि क्या देखना है क्या नहीं देखना है। जो बड़ा चैप्टर है यूजुअली वो तो रह ही जाता है, टच ही नहीं कर पाते। फिर माइंड में ये होता है कि अब कोई और ऑप्शन नहीं है, प्रेशर कम आता है क्योंकि फर्स्ट पेपर का टाइम आ रहा है, सीधा छुट्टी वाले दिन देखेंगे कि क्या हो सकता है। रॉन्ग डिसीजन, ऐसा नहीं करना।
देखो मैं आपको साफ साफ बता रहा हूं, दो ऑप्शंस है आपके पास। या तो आप एक काम कर सकते हो कि अगर आपको फिक्स है कि मैंने बस अब दो दिन या इंटर वाला बच्चा कि मैंने तीन दिन बस अपना जो बाकी देख रहा हूं वही देखना है, बाकी तीन दिन मेरे फर्स्ट पेपर के नाम पर होंगे, तो इन दो दिन या तीन दिन में जो भी चीजें आपकी पेंडिंग है, देखो मैंने यहां पर लिखा हुआ है, ऐसा नहीं है कि आप ये सोचो ये चैप्टर बड़ा है छोड़ दूं, ये मैंने कभी किया ही नहीं है तो उसके बारे में तो चलो मैं सोचूंगा भी नहीं। आपने जस्ट अपनी थिंकिंग को डेवलप करना है। आप चीजों को सिर्फ इतना कि देखो कि मेरे को माइंड में एक आइडिया मिल जाए ताकि पेपर में मैं सोच के साथ इस क्वेश्चन को एटलीस्ट अटेम्प्ट कर सकूं। आपने वो थिंकिंग डेवलप करनी है, समझ रहे हो ना मेरी बात को। एक, एक एग्जांपल लेता हूं, मान लो हमारे पास एक क्वेश्चन है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का आप बैलेंस शीट बनाओ और साथ में पी एंड एल बनाओ। अब मैंने पहले कभी इसको किया था लेकिन अब मैंने उसको खोल के देखा ही नहीं कि अब मेरे पास टाइम ही नहीं है, छोड़ दो। अब it means मैंने माइंड में थिंकिंग ही नहीं डेवलप होने दी। अब मैं थोड़ा सा उसका व्यू ले लेता कि पहले दो चार आइटम्स कैसे स्टार्ट करते हैं, जहां बैलेंस शीट में क्या चीजें आती हैं नॉर्मली। अगर मैं एक क्वेश्चन भी देख लेता ना तो मेरे माइंड में एक थिंकिंग डेवलप हो जाती, तो मैं उस आइडिया को यूज करके पेपर में उस चीज को कहीं ना कहीं किसी लेवल पर अटेम्प्ट कर देता। लेकिन ज्यादा था छोड़ दिया, यह डिसीजन रॉन्ग हो गया। तो आपके जो भी एरियाज पेंडिंग है आप ये दो या तीन दिन में कवर करना चाहते हो, आप उन एरियाज में बस इतनी कोशिश करो कि आपका माइंड जो है वो पेपर में जाके उस चीज को सोच ले, सोच के अटेम्प्ट कर ले। It means आप सक्सेसफुल रहे, आपके ये दो दिन या तीन दिन सक्सेसफुल रहे। अब दूसरी बात, एक ऑप्शन और भी हो सकती है कि अगर आप ये दो या तीन दिन को अलग से ना रखो, आप क्या करो, कल से ही अपने पेपर वन को डेली बेसिस पर पढ़ना शुरू कर दो। मतलब हम ये कह सकते हैं कि आप 70 टू 80% टाइम, देखो फिर भी मैं बोलूंगा, देखो लास्ट वाले दो दिन तो मुझे पता है कि आप किसी और सब्जेक्ट को देख ही नहीं सकते, लास्ट दो दिन तो आपका फोकस पेपर वन पर ही रहेगा। लेकिन बाकी जो दिन है, कल से ही अगर आप अपने पेपर वन को स्टार्ट कर दो, 70% टाइम, चलो मैं कह सकता हूं 80 ना से, बाकी 30% आप बस लास्ट दो दिन पेपर वन पर आ जाना, बाकी आप 30% टाइम साथ में अपना जो बाकी सब्जेक्ट का कुछ एरिया, जैसे मैंने आपको बताया कि थिंकिंग डेवलप कर लो, वो थिंकिंग डेवलप करने में डिवोट कर सकते हो। तो या तो पहले जो बाकी के हैं उनको क्लोज कर लो दो या तीन दिन लगा के, या साथ साथ 20-30% टाइम उनको दे लेना, लेकिन पेपर वन को साथ ही उठा लो। ये दो ऑप्शंस आपके पास हैं। अब रही दूसरी बात, देखो बहुत ज्यादा जरूरत से ज्यादा अपने आप को जबरदस्ती बिठाकर नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा देखने के चक्कर में कहीं ऐसा ना हो कि अब जाके आउटपुट 16-16 घंटे की देनी शुरू कर दो। देखो सिंपल सी एग्जांपल है, घर पे आपने अचार की शीशी देखी होगी कभी, अब मुझे पता नहीं कि आपके घर पे कभी अचार डाला जाता है तो या बाजार से लेके आते हो। जैसे हमारे घर पे नींबू का अचार, अदरक का अचार घर पे उसको डाला जाता है और वो शीशी में इतना नीचे होता है। क्यों? क्योंकि जब भी मम्मी डाल के देती है वो पहले उसको हिलाती है अच्छे से, अच्छे से हिला लो, उसका रस और बीच में जो मटेरियल है वो मिक्स हो जाए। लेकिन हम कई बार ना इस टाइम पीरियड में अपने दिमाग को इतना फिल करने की कोशिश करते हैं, उसमें हिलने की जगह ही नहीं रहती। तो इसलिए ये देख लेना, मैंने लिखा हुआ है क्लियरली कि मैं आपको बताना ना भूल जाऊं कि अगर आपने 10-12 घंटे की मैक्सिमम टू मैक्सिमम इतनी अगर आपने सिटिंग निकाल के चीजों को पढ़ लिया है, क्योंकि ये सिटिंग फिर सीरियस वाली सिटिंग होती है, तो उसके बाद अपने माइंड को कुछ चीजों को सोचने का टाइम दो, जो पढ़ा है उसको डाइजेस्ट करने का टाइम दो। अगर 16 घंटे पढ़ोगे फिर वो अचार वाली शीशी अपने माइंड में रखना, वो आपने ऊपर तक फिल कर दिया, वो हिल ही नहीं पा रही। तो आपका माइंड चीजों को डाइजेस्ट करेगा, थोड़ा सोचेगा कि मैंने ये पढ़ा है तो मैं पेपर में जाके ऐसा सोच के लिख सकता हूं, वो बहुत फर्क पड़ता है जो हम कई बार ऐसे टाइम पर समझ नहीं पाते। हमें लगता है ज्यादा सिटिंग ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन कहीं ना कहीं इस टाइम पर आकर आपके माइंड को फ्रेशनेस भी चाहिए ताकि पेपर में जाके मैं अपने माइंड से सोच के साथ भी चीजों को कर पाऊं। क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी होनी है जो आपने चाहे क्लास टाइम पे पढ़ रही है लेकिन अब आपको याद आ जानी है, ठीक है, डर होता है लेकिन पेपर में जाके आपका आधा डर वो ऑटोमेटिकली खत्म हो जाता है क्योंकि चीजें रिकॉल होनी शुरू हो जाती हैं। ये चीज ही ऐसी है। तो I hope आपको आज वाला जो मैं पॉइंट सारी चीजें बताना चाहता था आपको एक क्रक्स मिल गया होगा। अब आपने अपने माइंड में जो चल रहा था और जो मैंने बताया, इसमें जो जहां बेस्ट लगता है उसको एडजस्ट करो और डट जाओ। और रोज आपके साथ रोज की सिचुएशन के अकॉर्डिंगली कि अब 4 दिन है या 3 दिन है, मैं अवेलेबल रहूंगा। बस आप अपनी नोटिफिकेशंस को ऑन रखना ताकि कोई वीडियो मिस ना हो, और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को ज्वाइन करके रखना, क्योंकि बस अब जो भी दिन है वो पूरे जबरदस्त वे के साथ हम निकाल कर चलेंगे। तो चलिए कल दोबारा मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। All the best, thank you so much.